Hi guys, welcome to my channel Easy Knitting Classes. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो थोड़ा फंदों से रिलेटेड है कि फंदों को किस तरह से डालते हैं। वैसे तो मैंने हर त, हर तरह की जो डिफरेंट टाइप की ऊन, डिफरेंट टाइप की सिलाइयों वाला वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है। और ज, अगर जिन लोगों को नहीं मिलता है, जिनकी क्वेरी है कि किस एज के स्वेटर में कितने फंदे डालें, बॉर्डर पे कितने फंदे डालें, कैसे बढ़ाएं, तो उसके लिए ना अगर मेरे चैनल पे वीडियो नहीं मिलता है तो मैंने कम्युनिटी, मेरे चैनल पे की जो कम्युनिटी है टैब, उसमें मैंने अपलोड कर दिया है फिर से, तो आप उन दोनों वीडियोस को देख लिया कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अभी फ़िलहाल मेरी एक सब्सक्राइबर हैं जिनसे, जिन्होंने मुझसे इंस्टा पे पूछा था कि गंगा की जो मोटू वूल आती है, बहुत मोटी जो होती है, ट्वेल्व प्लाई की होती है आई थिंक ये, तो इसमें हम बॉर्डर पे कितने फंदे डालें, कैसे डालें, ठीक है। तो मैं जस्ट फंदों का देखिए मैं नहीं बता सकती आपको इस तरह से कि आप कितने, आपका हाइट, पर्सनैलिटी, फोटोज, उन्होंने मुझे एक फ़ोटो भेजा था, फ़ोटो से बिल्कुल भी नहीं पता चलता है कि फंदे कैसे क्या बता दें। सामने जब तक वो बंदा नहीं होगा तब तक कि हम मेज़र करके नहीं बता सकते और मेज़र करके ही बताया जा सकता है। मान लीजिए आप अपनी आ, कमर को मेजर करेंगे तो आप अपनी कमर के राउंड में इस तरह से या फिर राउंड में लगाएंगे आप कितना, जितनी भी आपकी वेस्ट है, मान लीजिए तीस है, बत्तीस है, जितनी भी होगी, तो आपने सबसे पहले करना क्या है, पहले आपको फंदे निकालने हैं, आपको पहले कमर निकालनी नहीं, मैं कैसे बताऊं, मेरे पास कोई डमी भी नहीं है जैसे मैं बताऊं। ये कमर है मान लीजिए, ठीक है आपकी, तो आपको इस तरह से आपकी कमर को इंची टेप या सेंटीमीटर्स में जैसे भी आपको नापना है, एक मिनट में इसको थोड़ा सा ये देखिएगा, जैसे भी आपको नापना है इस तरह से, इस तरह से वेस्ट घुमा लीजिए पूरा। तो आप देखिए यहाँ पे आपका ये चौदह इंच आ रहा है, ठीक है, ये देखिएगा, मान लीजिए चौदह इंच आ रहा है, तो आपकी कमर चौदह इंच हो गई पूरी टोटल। तो आधे आधे फंदे हम डालते हैं हाफ में और फ्रंट बैक में, तो सात इंच की मान लो हमारी फ्रंट होगा, सात इंच का हमारा बैक होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो इसी तरह से मैं सपोज कर सकती हूँ कि आपकी कमर जो है पूरी टोटल मान लीजिए तीस इंच है या चालीस, चालीस इंच मान लूंगी, तो बीस इंच आपको आगे के फंदे डालने हैं, बीस इंच में आपको पीछे के फंदे डालने हैं। अच्छा, फंदे का अंदाजा आप कैसे लगाएंगे, इस ऊन से आप लीजिएगा छह या पांच नंबर की सिलाइयां, ठीक है। तो आप टोटल पहले इस तरह से फंदे डालिएगा, ऐसे फंदे डालेंगे और आप देखिए दो तीन, आप इसमें पांच नंबर की सिलाइयां लीजिएगा, ठीक है, चार पाँच छ सात आठ नौ दस। तो आप एक काम कीजिएगा, कितने भी दस आठ ग्यारह बारह चौदह जितने भी फंदे आप डालें उतने डाल लीजिएगा। उसके बाद आप थोड़े से फंदे डालिएगा सैंपल के, आपको फंदे निकालने हैं कि आपको अपने स्वेटर में कितने फंदे निकालने हैं डालने हैं, तो आप उसके लिए चार या पांच सिलाइयां इस तरह से आप ऐसे बनाइएगा। इससे देखिए उल्टी साइड है ये, जैसा भी आपका हाथ चलता है तो वो भी आपको पता चल जाएगा। तो देखिए उल्टी साइड से आप इस तरह से बनाएंगे, देखिए ये उल्टी साइड है तो हम इसे पूरी लाइन को उल्टा बनाएँगे। तो मैं आपको ये सिर्फ फंदा बना, फंदे डालने का तरीका बता रही हूँ, आप कैसे मेजरमेंट कर सकते हैं, कैसे मेजर कर सकते हैं कि आपको अपने स्वेटर में कितने फंदे डालने हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे सैंपल पे दस फंदे डाली, आप चार फंदे डाल लो, पांच डाल लो, आपको बस इंचेस लेने हैं इसके, ठीक है। तो अभी एक सिलाई अब फ्रंट साइड से है तो मैं फिर से सीधी बनाऊंगी, उसके बाद रॉन्ग साइड से उल्टी, तो मैं ऐसे चार सिलाइयां यहाँ पे बना लूंगी। ये देखिए, इससे आपको ये भी पता चल जाएगा अगर आपका हाथ टाइट चलता है तो आपको कितने फंदे डालने हैं, आपका हाथ ढीला चलता है तो आपको कितने फंदे डालने हैं, ठीक है। तो आप अपने फंदे अपने हिसाब से ही निकालिएगा, तो ही मैं आपको बता सकती हूँ कि आपको कितने फंदे डालने हैं, ठीक है। क्योंकि अगर आप मुझे अपनी वेस्ट नाप कर भी देंगे तो मुझे ये नहीं पता है कि आपने टाइट नापा, लूज नापा, इस तरह से नहीं होता है। मैं अपने हिसाब से, हर बंदा अपने हिसाब से काम करता है। ये देखिए, क्योंकि मैं जो तरीका बता रही हूँ आपको, इससे मैं फंदे डालती हूँ इसी तरीके से, तो मेरे फंदे बहुत अच्छे पड़ते हैं। वैसे ये तीन सिलाइयों में काफ़ी कुछ हो गया है, मैं एक सिलाई और बना लेती हूँ। देखिए ये मैंने चार सिलाइयाँ बना ली, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, ये इस तरह से आई बन के, यस। अब देखिए यहाँ पे मैंने इसको इस तरह से रखा और नज़दीक जाएंगे। अब आपने ये जब बना लिया तो आप इसको नापेंगे कि ये आपने कितना बनाया सैंपल के तौर पे। ये आपके दस फंदों में कितना इंच आ रहा है, ये दस फंदों में देखिएगा आप यहाँ पे तीन इंच आ रहा है, समझ रहे हैं आप। दस फंदों में तीन इंच आ रहा है, थोड़ा बहुत कम ज्यादा चलता है, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे मैं इस तरह से कर दूंगी तो ये दस फंदों में यहाँ पे देखिए, यहाँ से इसकी ये लेंथ नापेंगे, दस फंदों में ये तीन इंच आ रहा है बहुत आराम से, ठीक है। तो आपने या फिर एक इंच निकालना है तो आप एक इंच निकाल लीजिए। यहाँ से देखिए ये, ये मेरा आगे मैं एक से दो नापती हूँ, एक इंच हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक। तो आप देखेंगे यहाँ पे एक दो तीन चार, चार फंदों में एक इंच, पांच फंदों में भी कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा लूज लेना है तो। पांच फंदों में एक इंच आ रहा है तो आप क्या करेंगे, अब देखिए आपको क्या करना है कि आपका दस फंदे में पेन भी नहीं चल रहा, बच्चे छोड़ते ही नहीं है। दस फंदों में आपका थ्री इंचेस है, समझ गए। आपको निकालना है आपकी वेस्ट ट्वेंटी इंच है, तो ठीक है, तो आप देखो 20 फंदे आपने रखे, 20 स्टिचेस आपने रखे तो आपका 6 इंच हो गया, समझ रहे हैं। अब 30 आपने रखे तो 9 इंच हो गया। मैं आपको डायरेक्ट बत-, ऐसे ही बता रही हूँ, जो लोग सब नहीं लगा पा रहे हैं क्लियर, ठीक है। 30 फंदों में आपका 9 इंच हो गया, 40 फंदों में आपका हो गया, इसमें 3 इंच करेंगे फिर 12 इंच, समझ गए। 50 फंदों में आपका हो गया 15 इंच, 60 फंदों में हो गया आपका 18 इंच, समझ गए। अब रह गए 20 फंदे, वो सॉरी, अ, 2 इंच रह गया, ठीक है। तो आप 60 फंदे थोड़ा बहुत कम डाले, डालिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, सही रहेगा। 2 फंदे अगर आपके कम भी होते हैं तो 21 इंच आपका हो गया 70 फंदों में। तो मेरे हिसाब से आप टोटल 65 या 66 स्टिचेस आप इसमें ले सकते हैं, इन दोनों के बीच का। 2-3 फंदे कम या ज़्यादा में कोई फर्क नहीं पड़ता, बहुत अच्छा फिटिंग आएगा, ठीक है। अगर आपको थोड़ा लूज में चाहिए तो आप यहाँ पे 70 फंदे डाल लीजिए। वैसे भी जो आपने मुझे फोटो भेजा था वो लूज फिटिंग में ही था, तो आप 70 स्टिचेस डाल सकते हैं। मैं पर्टिकुलर आपके लिए नहीं कह रही हूँ, मैं 30 इंच वालों के लिए कह रही हूँ, जिसका 30 इंच है, सॉरी 40 इंच है टोटल कमर। तो आपको इस तरह से निकालना है। अब आपको मैंने इंचेस निकालना बता दिया, आपने थोड़ी सी बुनाई करनी है और आप अपने अपने, अ, अपनी कमर का नाप ले लीजिए इस तरह से। आप ऐसा भी कर सकते हैं, 4 फंदों में 1 इंच आप मान लीजिए, ठीक है। 4 फंदों पे 1 इंच, 4 फंदों से मान लीजिए 1 इंच बन रहा है, तो आपका 20 इंच है, 20 इंटू चार, 60 फंदे डाल लीजिए। दो, दो फंदे ऊपर डाल लेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज देख लीजिएगा, आपको लूज फिट में चाहिए, आपको फिटिंग में चाहिए, आपकी कमर कितनी है। मैं ये 40 इंच कमर वालों के लिए बता रही हूँ। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा, ये देखिएगा। और अगर फिर भी आपको कुछ समझ में ना आए तो मुझे comment करके बताएं या फिर मुझे इंस्टा पे मैसेज करें, तो फिर कोई नया तरीका देखते हैं आपको समझाने का, <laughs> ठीक है ना। या फिर आप मुझे अपनी कमर का नाप बताइएगा, बिल्कुल परफेक्ट, आपको लूज फिट में चाहिए या टाइट फिट में चाहिए, उस तरह से नाप लीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट प्रोजेक्ट के साथ, और चैनल के साथ बने रहिएगा इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट देखने के लिए यहाँ पे। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल बटन प्रेस कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको हर क्वेश्चन के समाधान आपको जरूर मिलेंगे। ये देखिएगा, share कीजिएगा सभी के साथ साथ, और भी कई लोग जो हैं जिनको नॉलेज नहीं है, जो सीखना चाहते हैं तो वो सीख जाएंगे। comment करके बताइएगा आज की वीडियो आपको कैसी लगी। चलिए फिर, thank you.